कि आप सब लोग यह देखी अब सुबर के बज़ रहे हैं शायद पांच बज़ने वाले हैं अभी पांच बज़े नहीं है मैंने सबको चाय दे दी है सब लोगों ने चाय पी ली है सबको गव मैं सुबर सुबर चाय पीने की आदख है पिर चाय पीके चान भी ने गया है यहीं बर यह देखिये अपड़ लेकिन आवास सुन रहे हैं आप कितनी अच्राइज पर प्र यह अच्छी आवाज है कि चिडियां कि चैचाहाट की आवाज सुनाई देती है सुबह के टाइम यहाप आप गूम सकते हो चलो तो हमारे सुबह का काम अब शुरू हो चुका है दीदी जो है पीछे की सफाई कर रहे हैं यह घर के मारे पीछे का हिस्सा है जो मैंने आपको मॉर् फ्राई अच्छा लगता है तो हमें घर के अंदर के साथ-साथ घर के बाहर भी जखाई करने ही चाहिए और यह तो हमारे घर और का ही हिस्सा है यहां पर हमारे बिटॉडा है वाशयों सीन ही पाए और हमारी सब्जिया भी यहीप कर ही है तब तक मैं चूले पर झ्जाड़ भी साथ में लगाना शुरूर करती है क्योंकि रोटी तो दीदी बनाने वाली है इसलिए मुझे और कोई फिर काम नहीं होता मुझे सिर्फ किचन साफ करनी होती है और सबजी बनानी होती है तब तक मैं जो है जाडू लगा रही हूँ तो और कल जो है तक यह के कवर होए थे ह अब खुला घर है थोड़ा तो एक्स्ट्रा केर तो मांगता ही है खुला घर वरना तो जो घर है दो दिन में ही गंदा हो जाए अगर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा तो जो है अब इसको पहले पिल कातके के कवरों को चड़ा करके फिर मैं जो है अच्छी से सारी टेबल को पोंच दूंगी अच्छे से ताकि जो है घर अच्छे से चमके और काम तभी खतम होता है जब सब लोग मिल करके करते हैं एक अकेले के काम करने से काम पूरा कंप्लीट नहीं होता है हमारे घर में सभी लोग मिल करके काम करते हैं कोई भी किसी के ऊपर काम नहीं छ कि गाउं में बड़ा घर होता है सारे काम जादा होते हैं तो इसी विए सब लोग मिलकर के अपने काम को पुरा करते हैं तभी समय पर काम पूरा हो पाता है इतना स्बार काम होने के बावजूद हमारा काम जो 11 वजे तक जादा तर खतम हो जाता है साब सफाई खतम करने के बाद जो है मैं पोचा लगाना शुरू कर दूँगी ताकि जो है मेरा काम खतम हो जाए लेकिन आज कुछ ऐसा हुआ कि मैंने जाड़ू पोचा पूरे कर लिये थे लेकिन उसके बावजूत मुझे दुबारा से जाड़ू पोचा करने पड़े क्योंकि इतनी तेज हवा चल रही थी कि वापस सारी धूल अंदर घर में आ गई खुले घर का कुछ फायदा भी होता है कुछ नुकसान भी होता है खुले घर से ताजी हवा अंदर आती है और साथी साथ धूल मिटी भी सब अंदर ही आती है तो हम लोगों को बार बार मेहनत करनी पड़ती है मैंने पोचा लगा दिया था उसके बाद हवा चल गई और सारी धूल मिटी अंदर आ गई इसलिए दीदी को और मुझे दुबारा से जाड़ो पोचा करने पड़े तो हमें डबल मेहनत करनी पड़ी आज इसलिए आज हमारा काम भी थोड़ा लेट हो गया हमें यही काम नहीं होते एक हाउस बाइफ अच्छे से जानती है कि उसे घर में और भी कितने काम होते है एक जाड़ो पोचा से ही काम नहीं पूरे हो जाते अब इतनी तेज आन्दी चली कि फिर दीदी ने जो सारे में पानी का छड़काव किया और फिर जाड़ो लगाई कि कितनी हावा चल गए थी इतना भे की थी सुबस जितनी में पहनत की थी सुबस लगे देथी दीदी भी और मैं भी जाड़ो किया फोचा लगाया लेकिन सारी में पेकार हो गई इतनी धूल धूलो गई फिर सारे घर में धूल लगई पिर दीदी ने सारे बहार जो है आगन में पाने तो आज तो हाला की खराब हुए हावा ने तो सच में हावा टाइट कर दी आज अभी थोड़े पहले मेरा है काम खत्म मेरा से सब्सक्राइब काम खत्म हुआ है सभी लोग जब काम करते हैं तभी काम खत्म नेका है तो हम नहाने के बाद लेक्षभी खाना काम अब खत्म हो चुका सुबह काम सउरी है अब हमको कुछ भी प्री हैं टीम बजे तक के लिए अब हमों हरे ग्यारा बजे रहें जब तक हम नहाने अगर आजाए तो अलग बात है वरना अब हमें प्री है तीन बज़े तक तो तीन बज़े ते गहों में दूद करना स्टार्ट हो जाता है अधि आता है तो तो मेरा काम तूद करना होता है तो मेरा काम के सश्रीव होता है तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा होता है वो लगा हो तो प्रीटी से लाइक कीजेगा और पिस्कार करना ना भूलेगा थैंक यू एंड थैंक्स पर वाचिन माय चैनल